अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से आधार कार्ड में Mobile Number link करोगे। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही नया अपडेट है जो कि शुरू हो चुका है। दोस्तों, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम आपको पूरा प्रोसीजर बताएंगे किस तरीके से आप अपने स्मार्टफोन से घर बैठे ही अपने आधार कार्ड से Mobile Number link कर सकते हो, क्योंकि आधार कार्ड से Mobile Number link होना बहुत ही ज़रूरी है और बहुत सारी चीज़ें इससे होती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप पहली बार हमारी हमारी चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना ताकि आपको इसी तरह के वीडियोस इस चैनल पे मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको इस पोर्टल पे आना होगा, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और यहाँ पे आपको नेम अपना सेलेक्ट करना है, जो भी आपका नाम होगा वो आप सिलेक्ट करोगे दोस्तों। तो यहाँ पे आप अपना एड्रेस सेलेक्ट करोगे। एड्रेस फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना जो पिन कोड है वो सिलेक्ट करो और यहाँ पे आपको अपनी ईमेल फिल करनी है और यहाँ पे आपको अपना Mobile Number फिल करना है। यहाँ पे आपको वही Mobile Number फिल करना है जो आपको रजिस्टर करना होगा। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट सर्विस में आपको I P P B Aadhaar service select करनी होगी और यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको दो सर्विसेज मिलते हैं इनके द्वारा। U I D A I child, अगर आपका चाइल्ड ज़ीरो टू फाइव ईयर्स का है आप उसको आधार एनरोलमेंट घर में ही कर सकते हो। यहाँ पे हमारे हमें Mobile Number और ईमेल update करनी है तो हम यहाँ पे सेकंड ऑप्शन चूज़ करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक करना है, तो क्लिक करना होगा। रिक्वेस्ट ओ टी पी पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो ओ टी पी मिलेगी वो आप यहाँ पे फिल करोगे। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको request submitted successfully, request reference number this, ये आपको ये रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, इसको आपको कॉपी करके रखना है। और यहाँ पे आप अपने आ, इस रिक्वेस्ट का स्टेटस ट्रैक करोगे। यहाँ पे आपको अपना ये फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आप फेच पे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे आ जाएगा आपका ऑफिस कौन सा है। यहाँ पे कोकरनाग सो पेंडिंग स्टेटस अभी आ रहा है, तो I P P B Aadhaar service requested service, तो ये आ रहा है यहाँ पे। उसके बाद क्या होगा कि आपको पोस्ट ऑफिस के ज़रिए से एक पर्सन को भेजा जाएगा आपके घर, वो आपको बायोमेट्रिक के थ्रू आपका की बायोमेट्रिक के थ्रू वो आपका Mobile Number और ईमेल update कर करेगा। इसके लिए आपको बिल्कुल भी कोई डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं होगी। आ, वो चार्जेस जो होंगे फिफ्टी रुपीज़ के आएंगे।